हेलो हाय एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ सभी लोग बहुत बढ़िया होंगे, बहुत अच्छे होंगे और, और आपकी तैयारी बहुत शानदार चल रही होगी। दोस्तों आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Prashant Chaturvedi पर। जो पहली बार आया है प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को लाइक जरूर कर दें। जिसने नहीं किया है लाइक, प्लीज़ लाइक जरूर कर दें। DFCCIL की वैकेंसीज आ चुकी है, नोटिफिकेशन आ चुकी है। आप लोगों की तैयारी भी अच्छी चल रही होगी, लेकिन तैयारी तभी अच्छी मानी जाती है जब आपको प्रीवियस ईयर पेपर के बारे में पता हो। अगर आप प्रीवियस ईयर पेपर को नहीं जानेंगे तो फिर आपकी तैयारी को उतना अच्छा नहीं कहा जाएगा। प्रीवियस ईयर पेपर करने के बहुत सारे फायदे हैं। सबसे पहले तो आपको ये पता चलेगा कि आपके एग्जाम में किस लेवल के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। दूसरा ये पता चलेगा किस टॉपिक से ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं, और यही दोनों चीज़ें अनिवार्य होती है किसी भी परीक्षा को पास करने के लिए। चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। 2018 का पेपर अर्थमेटिक एबिलिटी मैथ हम लोग करेंगे। 2018 में किस तरह के क्वेश्चन आपसे पूछे गए थे। पहला क्वेश्चन वैसे तो फ्रैक्शन से है, लेकिन ये कैलकुलेटिव क्वेश्चन है, ऐसा भी नहीं कि सीधा सीधा हो जाएगा। If fraction become seven by eight, if five added to both the numerator and the denominator. कोई एक फ्रैक्शन है एक्स अपॉन वाई, ये ओरिजिनल फ्रैक्शन है, लेकिन अगर मैं इसके न्यूमरेटर में भी फाइव जोड़ूं और डिनोमिनेटर में भी फाइव जोड़ूं तो ये कितना आ जाएगा, सेवन बाई एट आ जाएगा। इसके बाद ये कह रहा है कि when three is added to both numerator and denominator, अगर मैं दोनों में तीन जोड़ दूं, तीन दोनों में तीन जोड़ दूं तो कितना हो जाएगा, सिक्स बाई सेवन हो जाएगा। कितना हो जाएगा, सिक्स बाई सेवन हो जाएगा। The sum of numerator and denominator, the sum of numerator and denominator, ठीक है, ये जानना चाह रहा है, मतलब x प्लस वाई जानना चाह रहा है। अब देखो, बस जाहिर सी बात है आपके पास दो इक्वेशन है, दो अननोन है, आप वैल्यू तो निकाल लेंगे, लेकिन बस सॉल्व तो करना ही पड़ेगा ना, बिना सॉल्व किए तो आएगा नहीं। आठ की मल्टीप्लाई यहाँ पर क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे, एट एक्स प्लस फोर्टी बराबर seven y plus thirty five. अगर मैं यहां से सॉल्व करूंगा तो eight x minus seven y plus five बराबर जीरो, यही आ जाएगा। ऐसे ही यहाँ पे क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे, seven x plus twenty one बराबर सिक्स वाई प्लस एटीन। अब आपके ऊपर है कि आप कितना जल्दी कैलकुलेट करते हो, तो यहां से कितना आ जाएगा, अगर मैं बात करूं, ये आ जाएगा सेवन, हाँ seven x minus six y plus three बराबर जीरो, है ना। अब दोस्तों जब कभी भी हम ऐसे क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं तो हम हमेशा क्या करते हैं कि जो कोफिशिएंट है उन्हें इक्वल बना लेते हैं। यहाँ पर x का कोफिशिएंट एट है और यहाँ पर सेवन है, तो कोफिशिएंट इक्वल बनाने के लिए यहाँ पर आठ, मान लो सात से गुना कर देता हूं मैं। अगर सात से गुना करेंगे तो कितना आ जाएगा, फिफ्टी सिक्स एक्स, ठीक है, minus forty nine y plus thirty five बराबर जीरो। और यहाँ पर एट से इंटू करेंगे, आठ से तो छप्पन, ठीक है जी, छप्पन एक्स माइनस अड़तालीस वाई प्लस अट्ठारह, सॉरी आठ से कर रहे हैं तो चौबीस, चौबीस बराबर जीरो। अब दोस्तों अगर मैं इक्वेशन वन से इक्वेशन टू माइनस करूंगा तो यही चीज आएगी या नहीं आएगी बोलो। तो अगर माइनस किया जाए, ये कट हो गया माइनस उनचास प्लस अड़तालीस, तो माइनस का वाई प्लस का ग्यारह बराबर जीरो, वाई इधर चला जाएगा तो वाई की वैल्यू कितनी आ गई, इलेवन आ गई, वाई की वैल्यू इलेवन आ गई। अगर y की वैल्यू इलेवन आ गई है तो आप इलेवन कहीं पे भी रख सकते हो, मान लो इस समीकरण में रख दो y की वैल्यू इलेवन, Seven x minus sixty six plus three बराबर जीरो। ये सिक्सटी थ्री इधर जाके माइनस का था तो प्लस का हो जाएगा, तो सेवन एक्स बराबर सिक्सटी थ्री, तो एक्स की वैल्यू यहाँ से कितनी आ जाएगी नाइन। तो y की वैल्यू इलेवन, x की वैल्यू नाइन, दोनों का सम पूछा था, तो सॉल्व करना पड़ेगा। ऐसा नहीं है कि बिना सॉल्व करके कोई आप कहो कि सर इसकी तो कोई ट्रिक ही बता दो, तो ऐसा नहीं है भाई, ये ट्रिक और ट्रक वाला क्वेश्चन नहीं है, ये तो सॉल्व करना पड़ेगा। तो अच्छे क्वेश्चन आते हैं। अब ये भी देखो कितना प्यारा क्वेश्चन है, ये from a group of twelve man, देखो ट्वेल्व मैन का ग्रुप था, two man of age twenty eight and thirty two, एक ट्वेंटी एट का गया और एक थर्टी टू का गया। Years are replaced by two man, whereas both of them are of the same age, जो दोनों आए वो सेम एज के हैं। As a result the average age of group decrease by one year, what is the age of these women. एक बात बताओ, जो ये दो मैन गए हैं ग्रुप से, ये टोटल कितना लेके गए हैं, साठ साल लेके गए हैं। ये भाई ग्रुप से दोनों साठ साल लेके गए हैं। अगर जो आए हैं दो वुमेन इस ग्रुप में आए हैं, अगर साठ साल लेके गए थे दो, और अगर जो इसमें दो आए हैं वो भी साठ साल ही लेके आते तो क्या एवरेज पे कोई फर्क पड़ता? नहीं। लेकिन एवरेज एक से डिक्रीज हो गया। एवरेज एक से डिक्रीज होने का मतलब है कि सबका एक एक साल कम होना। पहले भी बारह बंदे थे, अभी भी बारह हैं, क्योंकि दो गए दो आए, तो हर एक का एक एक साल कम होने का मतलब है बारह बंदों का बारह साल कम हो जाएगा। तो जो दो वुमेन आई है वो कितना लेके आई है, फोर्टी एट ईयर्स। इसका मतलब दोनों का एवरेज कितना होगा, what is the age of these women. तो अगर दोनों की तो एज सेम है, अगर दोनों की फोर्टी एट है तो एक की कितनी रही होगी, ट्वेंटी फोर ईयर्स। कितनी रही होगी, twenty four years. Clear, very good. आगे बढ़ते हैं। <coughs> सॉरी, बहुत प्यारा क्वेश्चन है, बहुत ही शानदार क्वेश्चन है। आंसर बताइए क्या होगा। ये कंपाउंड इंटरेस्ट का वाकई में बहुत लाजवाब क्वेश्चन है। मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोग इस क्वेश्चन को कर लेंगे, लेकिन मैं फिर कह रहा हूं ये उतना भी आसान नहीं है भाई। एसएससी सीजीएल में इस लेवल का क्वेश्चन पूछता है। तो क्वेश्चन क्या है, Rekha borrowed a sum of rupee twenty four thousand, चौबीस हजार रुपए लिए रेखा ने। ट्वेल्व परसेंट कंपाउंड इंटरेस्ट, बारह परसेंट का रेट ऑफ इंटरेस्ट है, इंटरेस्ट कंपाउंडेड ईयरली, ठीक है, वार्षिक लग रहा है, फॉर थ्री इयर्स, तीन साल के लिए। At the end of first year he repays a sum of six, six thousand eight hundred eighty and the, at the end of second year he repay fifty four hundred. What, uh, amount should she pay at the end of third year to discharge the loan? देखो अलग-अलग बात है, बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है, लेकिन आपको ये प्रैक्टिस करनी पड़ेगी इस तरह के क्वेश्चन की अच्छे से। देखो चौबीस हजार रुपये लिया गया शुरू में, हर साल के बाद पैसा वापस दिया जा रहा है, बारह परसेंट पर एनम है, तो पहले साल के एंड तक, ये पहले साल का पहला दिन है जब चौबीस हजार लेके निकला, तो पहले साल के एंड तक बारह परसेंट ब्याज लगता रहा होगा। किसका, चौबीस हजार का बारह परसेंट निकाल लो, कितना होगा, अट्ठाईस सौ अस्सी रुपये। भाई चौबीस गुना बारह करेंगे तो दो सौ अट्ठासी आएगा और एक जीरो और लगेगी। तो जब पहले साल का आखिरी दिन था, पहले साल का आखिरी दिन, तो टोटल पैसा कितना हो चुका था, चौबीस हजार तो ये और अट्ठाईस सौ अस्सी ये, तो टोटल जो पैसा था वो छब्बीस हजार आठ सौ अस्सी रुपये उधारी पे हो चुका था।
ये दूसरे साल का आखिरी दिन है, लेकिन दूसरे साल के आखिरी दिन ये भाई इनके घर आया और इसे कितना वापस दे के चला गया, 6,880। ये देखो ये लिखा हुआ 6,880 रुपये वापस दिया। अब जब दूसरे साल का पहला दिन था तो 20,000 रुपये उधार बचा। अब जो दूसरे साल के आखिरी दिन तक 12% लगेगा वो 20,000 पे लगेगा। 20,000 का 12% होता है 2,400। तो दूसरे साल का जब आखिरी दिन था तो कुल मिला के बाईस सौ, ओ सॉरी, बाईस हजार चार सौ रुपये उधार हो चुका था। भाई 20,000 ये और 2,400 ये, तो 22,400 उधार हो चुका था। लेकिन दूसरे साल के आखिरी दिन 5,400 रुपये लौटा दिया गया, 5,400 रुपये लौटा दिया गया। बात समझ में आती है? तो कुल मिला के बचा 17,000 रुपये। जब तीसरे साल का पहला दिन था तो 17,000 रुपये लगा, 17,000 रुपये था, और इस पे तीसरे साल के आखिरी दिन तक 12% ब्याज लगता रहा होगा। इसका 12% होता है 2040, ठीक है, दो <clears throat> सत्रह गुना बारह दो सौ चार होता है और एक जीरो लग जाएगी तो 2040। तो कुल मिला के दोस्तों हुआ क्या, 17,000 तो ये और 2040 ये। तीसरे साल का जब आखिरी दिन हुआ तो 19,040 रुपये थे। अगर इसे आज अपना हिसाब किताब क्लियर करना है, क्योंकि तीसरे साल के बाद क्लियर करना है, 3 साल होती, तो ये तीसरे साल का आखिरी दिन है। अब अगर इसे हिसाब किताब क्लियर करना है तो 19,040 रुपये वापस देने पड़ेंगे। तो बहुत बढ़िया क्वेश्चन है। नेक्स्ट, ये भी बहुत शानदार और जानदार टाइप का क्वेश्चन है, ये बहुत बढ़िया क्वेश्चन है भाई। तो <clears throat> क्वेश्चन क्या है, ध्यान से सुनो। A is twice as fast as B, time and work का क्वेश्चन है। ए बी से दुगना अच्छे से काम करता है और बी इज थ्राइस, बी जो है वो सी से 3 गुना अच्छे से काम करता है। अब देखो दोस्तों, आपके पास ए रेशियो बी है, बी रेशियो सी है। सबसे पहले तो ए बी सी बनाना पड़ेगा। ए बी सी बनाने के लिए जो कॉमन है वो सेम होना चाहिए। जैसे यहाँ पर बी कॉमन है लेकिन बी सेम नहीं है, बी यहाँ पे 1 है, यहाँ पर 3 है, तो मैं 3 की मल्टीप्लाई कर देता हूँ यहाँ पर, तो सब सही हो जाएगा। ये हो जाएगा 6, ये 3, भाई 2 1 हो या 6 दिन बात एक ही होती है, और ये हो जाएगा 3 1। तो जब मैं यहाँ पर ए अनुपात बी अनुपात सी लिखूंगा तो वो कितना आ जाएगा, 6 अनुपात 3 अनुपात 1। बात समझ में आती है, क्या आएगा, 6 अनुपात 3 अनुपात 1 आ जाएगा। क्लियर? तो चलिए बहुत बढ़िया, 6 अनुपात 3 अनुपात 1 आ गया। ये आ गया ए बी सी की एफिशिएंसी का रेशियो कि भैया इतनी तेजी के साथ ये लोग काम करते हैं, कार्य करने की क्षमता का अनुपात। अब ध्यान से, all the three with the help of D finish a work in 2 days, D alone take it 12 days. देखो अब क्वेश्चन ये है, क्वेश्चन वाकई में बहुत अच्छा है। A plus B plus C plus D ये मिलकर 2 डेज में कार्य करते हैं, लेकिन डी अकेला 12 डेज में कार्य करता है, डी अकेला 12 डेज में कार्य करता है। अब यहां पर ध्यान से सुनो, ध्यान से सुनो, देखो अगर मैं इनका एलसीएम लूं, एलसीएम लिया, हम जानते हैं कि हाँ भाई जब, अ, इस तरीके टाइम एंड वर्क का क्वेश्चन आता है तो एलसीएम लेते हैं हम लोग। तो एलसीएम हुआ 12 यूनिट, टोटल काम करना है 12 यूनिट। अब ये एक दिन में करेंगे 6 यूनिट और ये एक दिन में करेगा 1 यूनिट। अब एक बात बताओ, अगर डी एक दिन में 1 यूनिट काम कर रहा है, डी एक दिन में 1 यूनिट काम कर रहा है और ये सब मिलके 6 यूनिट काम कर रहे हैं, तो ए बी सी ये कितना काम कर रहे होंगे, 5 यूनिट। ए बी सी कितना काम कर रहे होंगे, 5 यूनिट। लेकिन आप एक बात सोचो, देखो समझने की बात यह है, बहुत बढ़िया, यहां पर ए बी सी की एफिशिएंसी, कंबाइन एफिशिएंसी कितनी है, 10।
लेकिन यहाँ पर कितनी है यार? पांच। तो इसे तो सही करना पड़ेगा, और इसे सही करने के लिए यहाँ पर क्या करना पड़ेगा? टू से मल्टीप्लाई हर किसी को, इसे भी वर्क को भी टू से मल्टीप्लाई, सब दुगना करना पड़ेगा, अब सही हो जाएगा। तो वर्क बारह के बजाय हम कितना मानेंगे? चौबीस यूनिट। तब जाके A plus B plus C की एफिशिएंसी कितनी आ जाएगी? दस यूनिट। डी की एफिशिएंसी आ जाएगी दो यूनिट। क्लियर होती है बात। अब इसने क्या कहा? B and C start the work and leave after two days. B और सी ने काम किया है। बी और सी एक दिन में कितना काम करते हैं? चार यूनिट काम करते हैं। तो दो दिन में कितना किया होगा? आठ यूनिट काम कर दिया होगा। भाई एक दिन में चार है तो दो दिन में आठ यूनिट काम कर दिया होगा। उसके बाद रिमेनिंग वर्क जो है वो ए ने खत्म किया है। अब टोटल काम था हमारा 24 यूनिट, जिसमें से 8 यूनिट तो यहाँ पर हुआ है, तो 24 में से 8 गया तो बचा कितना? 16। अब ये 16 यूनिट किसने किया होगा? ए ने किया होगा। अब ए तो एक दिन में कितना काम करता है? 6 यूनिट करता है, आप देख लो। तो ए का टाइम कितना हो जाएगा? टाइम बराबर कितना होता है? वर्क अपॉन एफिशिएंसी। तो वर्क कितना है? 16 और एफिशिएंसी है 6। दो से काटेंगे तो आठ बटा तीन और ये कितना आ जाएगा? दो सही दो बटा तीन आंसर। तो बहुत मैं कह रहा हूं कि भैया ऐसा भी नहीं है कि आप गए और सीधा सीधा क्वेश्चन सॉल्व करके आ गए। तो क्वेश्चन तो बहुत बढ़िया बढ़िया है, घुमाने वाले क्वेश्चन है। ये बहुत बढ़िया क्वेश्चन था, बहुत ही लाजवाब, बहुत शानदार क्वेश्चन। अच्छों अच्छों की हालत खराब हो जाएगी यहाँ पे। Let x be the least number when divided. X एक ऐसा नंबर है जिसे मैं पंद्रह से डिवाइड करूं या बीस से या पच्चीस से या तीस से या चालीस से, तो जो शेषफल है रिमाइंडर क्रम से कितना आता है? यहाँ पर ग्यारह आएगा, यहाँ पर सोलह, यहाँ पर इक्कीस, यहाँ पर छब्बीस और यहाँ पर छत्तीस। इस तरीके से आपके रिमाइंडर आते हैं, शेषफल आते हैं। ठीक है। अब दोस्तों अगर ये शेषफल है यहाँ पर, तो सबसे पहले तो देखो वो नंबर निकालो। क्वेश्चन पता क्या कह रहा है? एक्स को अगर मैं पंद्रह से डिवाइड करूं तो शेषफल ग्यारह आएगा, एक्स को अगर बीस से डिवाइड करें तो शेषफल सोलह आएगा, इस तरीके से। तो एक्स पता क्या होता है? एक्स, एक्स होता है एलसीएम, जो ऊपर दिए गए नंबर। ये फिक्स क्वेश्चन होता है ऐसा, एसएससी का बहुत फेवरेट क्वेश्चन है ये, सारे क्वेश्चन एसएससी से उठाए हुए हैं। और माइनस के, और माइनस के क्या होता है? इन दोनों का अंतर देख लो, यहाँ पर अंतर चार है, अंतर हमेशा समान रहता है, आप देख लो पच्चीस इक्कीस तीस छब्बीस का अंतर चार है, चालीस और छत्तीस का, तो इसे चार को माइनस कर देंगे, चार को क्या कर देंगे? माइनस। अब बात आती है इनका एलसीएम कितना होगा। अगर मैं इनके एलसीएम की बात करूं तो एलसीएम होगा छह सौ, आपको लेना आना चाहिए माइनस चार, तो ये जो नंबर होगा कितना होगा? पांच सौ छियानवे। कितना होगा? पांच सौ छियानवे। लेकिन अभी ये क्या कह रहा है कि अगर पांच सौ छियानवे को मैं भाग दूं, when x is divided by x की वैल्यू पांच सौ छियानवे आ गई, लेकिन अभी भी इसे डिवाइड किया जाए पंद्रह प्लस बीस प्लस पच्चीस प्लस तीस प्लस चालीस से, चालीस तीस सत्तर बीस नब्बे और चालीस एक सौ तीस, अगर इसे एक सौ तीस से भाग दिया जाए तो एक बात बताओ, अगर मैं पाँच सौ छियानवे को एक सौ तीस से भाग दूंगा तो तेरह चौका बावन, तो पाँच सौ बीस तो पूरा पूरा कट जाएगा, तो शेषफल कितना बचेगा? सेवेंटी सिक्स। ये है क्वेश्चन। लेवल देख लो आप एक बार, क्वेश्चन को चेक कर लो लेवल क्वेश्चन का, तो बहुत बढ़िया क्वेश्चन है भाई, ऐसा नहीं कि सीधा हो जाएगा आए और सीधा कर देंगे, घुमाएगा भाई, बहुत अच्छा खासा घुमा रहा है क्वेश्चन ये।
अब देखो profit and loss. A person makes a profit of 20% after giving 20% discount on the mark price of an article. The mark price what percent above the cost price of the article? बहुत आसान क्वेश्चन है वैसे तो। देखो ये कह रहा है कि भैया 20% का प्रॉफिट हो जाता है अगर वह 20% का डिस्काउंट दे देता है उसके बाद भी, तो मार्क प्राइस जो है वो कॉस्ट प्राइस से कितना ज्यादा था। एक तो ऑप्शन के थ्रू देख लो, मान लो मैं सेकंड ऑप्शन जो पहले जीरो जीरो वाले वो लेके चलता हूँ। अगर आपका कॉस्ट प्राइस 100 था और मार्क प्राइस अगर 40% ज़्यादा है तो 140 रहा होगा। अगर मैं इस पे 20% का डिस्काउंट दे दूँ, 140 का 20% होता है 28, अगर मैं इस पे अट्ठाईस का परसेंट अट्ठाईस का डिस्काउंट दे दूँ तो 112 में बेचना पड़ेगा। तो 100 का सामान अगर 112 में बेचना पड़ेगा तो लाभ तो सिर्फ 12% का हुआ, लेकिन क्वेश्चन कह रहा है 20% का लाभ हुआ, मतलब ये तो नहीं है। इसी प्रकार अगर 160 दे दे, ध्यान से सुनना, 100 रुपए की चीज में 60% ज्यादा कर दिया तो 160 का मार्क प्राइस कर दिया, और अब इस पे 20% की छूट दे दी, 160 का 20% होता है 32, तो कितने का बिकेगा, 128 का। तो यहाँ पर प्रॉफिट कितने का होगा, 28% का, लेकिन 28 का तो नहीं चाहिए, 20 का चाहिए, तो ये भी आंसर गलत है, ये भी गलत है। इसीलिए कौन सा आंसर सही है, 50। आप देख लो, चाहे अगर 100 रुपए की चीज थी, 50% ज्यादा किया तो 150 किया, अब इस पे 20% का छूट दिया, 150 का 20% होता है 30, 30 की छूट दी तो कितने में बेचा होगा, 120 में। तो 100 का सामान अगर 120 में जा रहा है तो 20% का यहाँ पर लाभ हुआ है। बात समझ में आती है नहीं आती है भाई? उम्मीद करता हूँ समझ में आया होगा, नहीं तो हम लोग हमेशा क्या करते हैं, इधर सीपी लिखो इधर एमपी। ये बात CP for cost price, MP for mark price, ये बात याद रखना कि जो मार्क प्राइस होता है वो हमेशा बड़ा होता है कॉस्ट प्राइस से, ये बात याद रखना हमेशा। तो अगर हमारे पास मान लीजिए मार्क प्राइस हमें अभी तो नहीं पता है, लेकिन 20% की छूट देके भी 20% का प्रॉफिट हो रहा है, 20% की छूट दिया तो 80, 20% का प्रॉफिट हुआ तो 120। बड़ी देखो प्रॉफिट होता है तो 100 में प्लस होगा। तो जब भी कभी हमें ये सीपी और एमपी का रेशियो निकालना है तो याद रखना 100 माइनस, यहाँ से आ जाएगा 100 माइनस डिस्काउंट परसेंट इस तरफ, और यहाँ पर आ जाएगा 100 प्लस प्रॉफिट परसेंट। आप डायरेक्ट अनुपात निकाल सकते हो। तो आप देख लो ये कितना आ जाएगा, दो अनुपात तीन आ जाएगा। तो 2 का समान मार्क प्राइस 3 का, तो 50% ज़्यादा हुआ या नहीं हुआ? भाई एक बात बताओ, 2 की चीज़ अगर 3 पे जा चली जाए, मान लो मार्क प्राइस हो जाए, तो मार्क प्राइस कितना ज़्यादा है कॉस्ट प्राइस से, एक किससे, 2 से गुना 100। तो ऐसे ही तो निकालते हैं या नहीं निकालते, 50%, ये रहा आंसर। क्लियर? तो ये भी क्वेश्चन बहुत बेहतरीन है, उम्मीद करता हूँ ये बात समझ में आई होगी, कोई डाउट नहीं होगा इसमें। क्लियर है ना भाई ये? अगर क्लियर है तो मुझे बताना जरूर, क्योंकि क्वेश्चन आप देखो इसे ऑप्शन के थ्रू भी कर सकते थे या आप इसे अनुपात भी निकाल के कर सकते थे। और यही इसने पूछा है कि मार्क प्राइस जो है वो कॉस्ट प्राइस से कितना अधिक है। ठीक है, अभी से करेंगे, लेकिन ये अभी रूल इसमें बताना पड़ेगा, इससे पहले हम इस क्वेश्चन को करेंगे, ठीक है। यहां पर देखो seven times a two digit number, seven times a two digit number, ठीक है। पहले मैं ऐसे क्वेश्चन करते हैं क्योंकि ये एकदम अलजेब्रा और सर्ट्स और इंडाइसिस है, तो इसे मैं सबसे बाद में कराऊंगा, ठीक है, कुछ रूल्स बता के। सेवन टाइम्स ए डिजिट, देखो a two digit number is equal to, देखो जब भी टू डिजिट नंबर की बात आती है, देखो जैसे 42 है, ये टू डिजिट नंबर है, और 4 और 2 जो है ये डिजिट है, ये अंक है, लेकिन 42 टू डिजिट नंबर है, तो इसे हम लोग कैसे लिख सकते हैं, ten into four plus two ऐसे लिख सकते हैं, ten into four plus two, क्योंकि ये टू डिजिट नंबर ऐसे ही लिखा जाएगा। मान लो 54 है तो इसे कैसे लिख सकते हैं, five into ten plus two, ये लिख सकते हैं या नहीं लिख सकते? बिल्कुल लिख सकते हैं, ठीक है। चलिए बहुत बढ़िया बात है। अब आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं, यहां पर समझते हैं। चलिए जी, अब यहां पर देखो, तो मतलब जब भी कोई टू डिजिट नंबर है एक्स वाई, तो ये तो दो डिजिट नंबर एक्स और वाई तो डिजिट हुई, नंबर कैसे मानेंगे, टेन एक्स प्लस वाई, नंबर ऐसे माना जाएगा हमेशा। वाई इकाई का अंक है और एक्स जो है वो दहाई का अंक है, टेन डिजिट है। तो अब अगर मैं यहां पर आपसे कहूं कि मेरे पास जो है टू डिजिट नंबर है, यहां पर कौन सा एक टेन एक्स प्लस वाई, अगर इसका सेवन टाइम्स, इसका अगर सात गुना किया जाए, is equal to the four times the number obtained by reversing the order of its digit. अगर मैं x की जगह y और y की जगह x कर दूं, ठीक है, और इसका चार गुना कर दूं, तो ये दोनों क्या हो जाएंगे, बराबर हो जाएंगे। और ये भी कहा है if the difference between the digit, मतलब ये भी कहा है x और y का जो अंतर है वो तीन है, digit two digit number is three, तीन अंतर है, then the sum of the digit, sum sum पूछा है हमसे, कोई बात नहीं है, सम तो निकाल देंगे, बहुत आसान है सम निकालना। देखो अगर मैं सात की मल्टीप्लाई अंदर करूं तो कितना हो जाएगा, seventy x plus seven y बराबर, अगर चार की अंदर मल्टीप्लाई करेंगे तो forty forty y plus four x, अगर ये इधर जाए और ये इधर आए तो सिक्सटी सिक्स एक्स, एक्स वाले एक तरफ लिए वाई वाले एक तरफ, थर्टी थ्री वाई। दोस्तों यहां से आ जाएगा टू एक्स बराबर वाई, और यहां से एक्स रेशियो वाई, जब भी दो चीजें इक्वल होती है तो वो उल्टी हो जाती है, तो कितना हो जाएगा वन इस टू टू, मतलब एक्स अपॉन वाई कितना आ जाएगा, एक बटा दो आ जाएगा। तो अंकों का योग अनुपात आ गया, एक्स और वाई का अनुपात कितना हुआ एक और दो, मतलब टोटल कितना हुआ तीन, और टोटल ही तो पूछा है, डिजिट सम ही तो पूछा है, तो जो भी आंसर होगा वो तीन का मल्टीपल होगा, लेकिन एक ये भी ऑप्शन है, एक ये भी ऑप्शन है, तो ये और ये वाला तो कैंसिल हो गया। इन दोनों देखो ये दोनों का अनुपात इतना है, इन दोनों का अंतर कितना है वैसे एक, और वैसे कितना है अंतर तीन, ये देखो ये दिया है, अगर दोनों अंकों का अंतर देखें तो एक है इन टर्म्स ऑफ रेशियो, लेकिन नंबर में कितना है तीन, तो एक की वैल्यू तीन है, तो इसकी वैल्यू तीन आ जाएगी और इसकी वैल्यू छः आ जाएगी। तो एक अंक तीन है, दूसरा अंक छः है, और हमसे यही पूछा है कि दोनों अंकों का योग कितना होगा, वो होगा ये। बात समझ में आती है? क्लियर? कोई डाउट नहीं है ना?
मैं फिर कह रहा हूँ ये बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चन है और मैं उम्मीद कर रहा हूँ कि आपको समझ में भी आ रहे होंगे, है ना। बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है, आप इन्हें समझो करो, ठीक। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चले। ये लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, ये कह रहा है, ध्यान से पढ़ो, एलसीएम एचसीएफ का क्वेश्चन है, बहुत प्यारा क्वेश्चन है, बहुत ही बेहतरीन, पढ़ लो आप इसे पहले ध्यान से। इन डिटरमाइनिंग द एचसीएफ, देखो एक होता है long division method, HCF of the number by the method of long division. अब पहले ये पता होना चाहिए कि लॉन्ग डिवीजन मेथड होता क्या है। मान लो अगर मैं आपको कहूँ एचसीएफ होता है हाईएस्ट कॉमन फैक्टर, मतलब मैं जस्ट आपसे कह रहा हूँ कि पंद्रह, पंद्रह और, अ, कोई भी नंबर ले लेते हैं, पंद्रह और तैंतीस का, पंद्रह और तैंतीस का एचसीएफ बताते हैं क्या होगा। तो इसमें क्या होता है कि बड़े नंबर को छोटे नंबर से भाग दिया जाता है। तो कितनी बार जाएगा, पंद्रह दूनी तीस, फिर यहाँ आएगा तीन, और फिर इस पंद्रह को इस तीन से भाग दिया जाएगा। ये जो पंद्रह यहाँ पर जो भी होगा वो यहाँ आ जाएगा, ठीक है। उम्मीद करता हूँ ये बात समझ में आई होगी, है ना। और जो लास्ट में जो ये काटता है यही एचसीएफ होता है, जो लास्ट डिवीजर होता है इसे हम लोग लास्ट डिवीजर भी कहते हैं, इसे हम लास्ट डिवीजर भी कहते हैं, ठीक है। इसे हम भागफल कहते हैं, क्वोशेंट कहते हैं, इसे हम भागफल कहते हैं, क्वोशेंट कहते हैं, ठीक है। इसे हम भागफल या क्वोशेंट भी कहते हैं, ठीक। तो अब यही चीज यहां पर समझनी थी आपको। अब सुनो इधर, अब यही चीज आपको समझनी थी यहाँ पे, क्या समझना था वो देखो, है ना। अब यहां सुनो, In determining the HCF by the method of long division, the last divisor is 63, last का दिया है, and the successive quotient from the beginning is to the end 1315. अब यहाँ पर एक बात सुनो, देखो हो क्या रहा है कि वो कह रहा है कि दो नंबर है ए और बी, तो हम क्या करेंगे, बड़े नंबर को छोटे नंबर से भाग देंगे। लॉन्ग डिवीजन मेथड में बड़े नंबर बी मान लिया मैंने, छोटा नंबर ए। तो जब पहली बार भाग दिया तो ये एक बार गया, फिर यहाँ पर कुछ ना कुछ तो वो आया होगा, क्या बोलते हैं आपका, अ, शेषफल बचा होगा, मान लीजिए वो सी बचा, फिर उस सी से ए को भाग दिया गया होगा और क्वोशेंट तीन आया होगा, ये यहाँ पर दिखाया। फिर यहाँ पर कुछ ना कुछ दे के भाग आया होगा, मतलब, अ, शेषफल आया होगा डी, और फिर सी को डी से भाग दिया गया होगा। इस चीज को कंटिन्यूअसली ऐसे देते हैं। फिर यहाँ पर एक क्वोशेंट आया होगा, फिर यहाँ पर इस तरीके से शेषफल बचा होगा, मान लीजिए जो भी कुछ बचा होगा ई, और फिर डी को ई से भाग दिया गया होगा, जो कि पांच बार पूरा पूरा कट हो गया होगा, जो कि पांच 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 बार पूरा पूरा कट हो गया होगा। बात समझ में आती है नहीं आती? तो ये जो ई है, ई ही हमारा लास्ट डिवीजर है। ई अगर लास्ट डिवीजर है तो इसी की वैल्यू हमें कितनी दी गई है, 63। इसी की वैल्यू कितनी दी गई है, 63। उम्मीद करता हूँ ये बात समझ में आई होगी। इसी की वैल्यू कितनी दी गई है, 63 दी गई है। अब देखो दोस्तों, आपको दो तीन चीजें और समझ में आनी चाहिए, जो कि बहुत अच्छी सी बात है अगर आप ध्यान से समझ लें तो। होता क्या है, ध्यान से देखो कि अगर मान लीजिए जैसे 54 को 54 को मान लो मैं 10 से भाग दे रहा हूं, एक एग्जांपल दे रहा हूं, तो 5 50 टाइम गया तो कितना बचेगा यहां पर 4। तो दोस्तों अगर मुझे ये 54 वापस निकालना है, 54 को हम लोग बोलते हैं डिविडेंड, क्या बोलते हैं, डिविडेंड। तो अगर मुझे 54 वापस चाहिए तो मैं क्या करूंगा, डिवीजर गुना क्वोशेंट, आप देख लो, भाजक गुना भागफल प्लस शेषफल, प्लस मैंने क्या कर दिया 4। तो आप देखो तभी तो 54 मिलेगा या नहीं मिलेगा। तो ये भी बात देखनी है। मैं कह रहा हूं कि बहुत ही बढ़िया बढ़िया क्वेश्चन है, तो मैं उम्मीद करता हूं अब आप समझ जाएंगे सारी की सारी चीजें और सारी की सारी कहानियां। तो यहां से डी कितना आएगा आपका, डी जो होगा वो आ जाएगा ई गुना 5, क्योंकि शेषफल 0 है तो 0 को जोड़ के कोई फायदा नहीं, और ई की वैल्यू है 63, 63 इंटू फाइव तो कितना हो जाएगा 315। बोलो हाँ या ना, वेरी गुड, बहुत बढ़िया। तो आपका जो डी है वो हो गया 315, मतलब यहां पर आपका जो है वो कितना आ जाएगा 315 आ जाएगा। अब सी कितना हो जाएगा, सी की बात सुनो, सी हो जाएगा डी इंटू वन, मतलब भैया ये भाजक गुना भागफल और प्लस शेषफल, और शेषफल क्या था यहाँ पर ई, तो यहाँ पर सी जो है वो आ जाएगा, डी कितना आपका 315 गुना एक प्लस तिरसठ। अब 315 प्लस तिरसठ आपको करना पड़ेगा, ठीक है, तो कितना आ जाएगा अगर देखा जाए तो थ्री सिक्स थ्री सेवेंटी एट, कितना आ जाएगा 378। ये आ गई वैल्यू सी की, सी की वैल्यू। तो ए क्या हो जाएगा, देखो ए क्या हो जाएगा सी इंटू थ्री, भाई ये समझना ध्यान से, सी इंटू थ्री प्लस शेषफल, और शेषफल यहाँ पर क्या है डी, क्लियर है बात, इसमें तो कोई दो राय नहीं है, डी तो है। तो सी आपका कितना आया है तीन सौ अठहत्तर, तीन सौ अठहत्तर, थ्री सेवेंटी एट, और थ्री सेवेंटी एट की इंटू करेंगे थ्री से तो कितना आ जाएगा यहाँ पर ग्यारह सौ चौंतीस, और प्लस डी, डी कितना है हमारा तीन सौ पंद्रह, डी कितना है हमारा तीन सौ पंद्रह। अब तीन सौ पंद्रह इसमें जोड़ देंगे तो चौदह सौ उनचास हो जाएगा, ये कितना हो जाएगा चौदह सौ उनचास, इसमें तो कोई दो राय नहीं है। ये हो गया आपका ए, ए की वैल्यू आ गई आपकी चौदह सौ उनचास, यहां पर लिख देता हूं, है ना, ये लो। लेकिन अभी हमसे पूछा बी भी तो बताना है दोनों का योग। अब बी क्या हो जाएगा, बी ध्यान से देखो, बी बराबर ए इंटू वन, मतलब इसकी मल्टीप्लाई इससे, और प्लस शेषफल मतलब प्लस सी, तो ए की वैल्यू कितनी आई, चौदह सौ उनचास, तो वन चौदह सौ उनचास ही हो जाएगा, गुना एक करने से कोई फायदा नहीं है। और सी की वैल्यू आई है 378, कितनी आई है 378, तो इसमें प्लस करेंगे 378, तो ये कितना आ जाएगा अगर मैं बात देखूंगा तो 1827, ठीक है। अब इन दोनों का योग पूछा है हमसे, इन दोनों का क्या पूछा है, योग पूछा है। तो देखो अगर मैं दोनों को जोड़ूंगा तो 9 और 7 16, तो लास्ट में 6 आएगा ही आएगा, यही आप जोड़ के देख लो, ठीक है। क्या पूछा है हमसे, ए और बी पूछा है ना, दोनों संख्याएं ए और बी, दोनों संख्याओं का ही तो पूछा है, ए और बी। देख लो the sum of two numbers, तो बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, बहुत ही लाजवाब क्वेश्चन है। ये है आपकी कैलकुलेशन और ये बहुत लाजवाब कैलकुलेशन थी मेरे हिसाब से। देखो अगर मैं इसे सॉल्व करूं, we board मास के थ्रू सॉल्व होगा ये। We board मास कहता है पहले ब्रैकेट को सॉल्व करो, तो मैं नीचे वाले को सॉल्व करता हूं पहले न्यूमरेटर को। पॉइंट चार गुना टू पॉइंट फाइव, इसकी वैल्यू वन हो जाएगी। दो में से एक गया तो एक ही रहेगा, इसमें दो में से ये एक गया तो एक ही रहेगा, तो यहां पर आ जाएगा एक, ये एक तीन में जुड़ेगा तो एक प्लस तीन तीन हो जाएगा, लेकिन फिर एक से एक प्लस तीन चार हो जाएगा, सॉरी। ये पूरा देखो, एक बात सुनो, यहाँ पर अगर मैं इस पूरे हिस्से को सॉल्व करूं, ध्यान से देखो, पहले तो मैं इसे सॉल्व करूंगा, पॉइंट चार गुना ये कितना आ जाएगा एक, फिर दो में से एक माइनस करूंगा तो ये पूरा हिस्सा कितना आ जाएगा ब्रैकेट का, ध्यान से सुनना, ये वाला हिस्सा कितने का आ जाएगा, एक का आ जाएगा। फिर तीन में एक जोड़ूंगा, तीन में एक जोड़ूंगा, क्योंकि we board मास कह रहा है पहले छोटा ब्रैकेट फिर बड़ा फिर बड़ा, इस तरीके से ये हो जाएगा चार, लेकिन चार को भाग दिया जा रहा है एक से, अगर एक से चार को भाग दे तो दोस्तों जीरो दशमलव दो पाँच आएगा। मतलब मैंने यहाँ पर एक बात और समझ ली अब कि भैया ये पूरा सॉल्व करके मैं इसे हटा रहा हूँ, ये पूरा सॉल्व करके जीरो दशमलव दो पाँच आएगा। अगर मैं एक दशमलव पाँच में से जीरो दशमलव पाँच माइनस करूंगा, क्योंकि माइनस का साइन है, तो ये कितना बचेगा एक। तो पूरा सॉल्व करने के बाद, पूरा डिनोमिनेटर सॉल्व करने के बाद तो एक आ गया, है ना। तो घबरा रहे थे इसे देख के, घबराने की जरूरत नहीं। इसे सॉल्व करने के बाद तो कितना आ गया एक, और एक से भाग देने का कोई मतलब नहीं बनता है। अब ऊपर वाले को सॉल्व करेंगे दोस्तों। पहले ब्रैकेट 3.5 में से 1.5 माइनस हुआ तो 2 बचेगा, 1.2 अगर 2 से डिवाइड हुआ तो 0.6 बचेगा, 7 में से 0.6 माइनस हुआ तो ये बचेगा 6.4। अब 6.4 की जो मल्टीप्लाई है, 6.4 की मल्टीप्लाई करनी पड़ेगी हमें जीरो दशमलव, देखो इसी के साथ तो मल्टीप्लाई है, जीरो दशमलव एक दो पाँच के साथ, जीरो दशमलव एक दो पाँच के साथ, ठीक है। 6.4 की मल्टीप्लाई अगर मैं मान लो करूं किसके साथ, जीरो दशमलव एक दो पाँच के साथ अगर मल्टीप्लाई की जाए तो ये कितना रह जाएगा, पॉइंट एट, ये लगभग कितना आएगा, पॉइंट एट आएगा पूरा का पूरा। और तीन में से पॉइंट एट जाएगा तो टू पॉइंट टू बचेगा, और फिर यहाँ पर कितना आएगा, फाइव पॉइंट फाइव, और फाइव पॉइंट फाइव में से टू पॉइंट टू माइनस होगा, टू पॉइंट टू, तो ये कितना बचेगा, थ्री पॉइंट थ्री। और थ्री पॉइंट थ्री किस किस के बीच में आ रहा है, थ्री पॉइंट टू और थ्री पॉइंट फोर के बीच में, यही तो क्या है, लाइज बिटवीन। तो आप देखो क्वेश्चन का भाई क्वालिटी देखो, बहुत बढ़िया क्वेश्चन है ये, अच्छे लेवल के क्वेश्चन है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। ये भी बहुत ही शानदार क्वेश्चन है भाई, बहुत बेहतरीन क्वेश्चन है। A is forty percent more than B, A जो है A is forty percent more than B, B अगर सौ है तो ए वन फोर्टी रहा होगा। अगर यहाँ पर मैं रेशियो की बात करूँ तो सेवन इज टू फाइव आया होगा। C is thirty percent less than C, C और डी की बात हुई, अगर डी हंड्रेड है तो सी सेवेंटी रहा होगा, तो रेशियो कितना बनेगा, सेवन इज टू टेन बनेगा, ठीक है, कितना बनेगा, सेवन इज टू टेन बनेगा। इसके बाद दोस्तों D is twenty five percent less than A, अब बात आती है ए और डी की, तो जो डी है वो ट्वेंटी फाइव परसेंट लेस देन है ए, सौ और सेवेंटी फाइव, ठीक है, तो कितना बनेगा, चार रेशियो तीन बनेगा। लेकिन मुद्दा यह है देन द रिलेशन, रिलेशन बताना है मुझे, ठीक है, किसी के बीच में रिलेशन ट्रू बताना है। देखो रिलेशन तभी निकल सकता है जब ये साथ में कंबाइन हो जाए, वरना तो रिलेशन निकल ही नहीं सकता। अब कंबाइन कैसे होगा, तो जो जो चीजें कॉमन है उसे देखो कैसे कैसे कंबाइन कर सकते हैं। जैसे मैं इसे और इसे उठाता हूँ, यहाँ पर भी ए है, यहाँ पर भी ए है, तो जो कॉमन है वो सेम होना चाहिए। तो सात और चार का एलसीएम हुआ अट्ठाईस, तो चार से यहाँ पर मल्टीप्लाई करता हूँ और सात से यहाँ पर, तो अब ए हो जाएगा अट्ठाईस और बी हो जाएगा बीस, यहाँ पर ए हो जाएगा अट्ठाईस और डी हो जाएगा इक्कीस, इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है। तो ये आ जाएगा मेरे पास ए अनुपात बी अनुपात डी, तो ए तो अट्ठाईस हुआ, बी बीस हुआ और डी इक्कीस हुआ। लेकिन अभी सी और डी ये रहा, फिर इन्हें भी तो मर्ज करना पड़ेगा ना। आप देख लो सी और डी कितना है, सात और दस, तो इन दोनों में कॉमन क्या है, डी कॉमन है, तो जो कॉमन है वो सेम होना चाहिए, बस ये बात याद रखना। लेकिन डी यहाँ पर इक्कीस है और यहाँ पर दस है, तो इक्वल करने के लिए इधर दस से गुना करेंगे, इसकी तरफ पूरे को दस से और इधर इक्कीस से। अगर मैं यहाँ पर दस से गुना करता हूँ तो दस से गुना करूंगा तो ये दो सौ अस्सी ये हो जाएगा, ये दो सौ हो जाएगा, ये दो सौ दस हो जाएगा, ठीक है। और सी कितना आ जाएगा, अगर देखिए इक्कीस से मल्टीप्लाई होके सी आ जाएगा हमारा वन सिक्सटी, ओ सॉरी वन फोर्टी सेवन, कितना आ जाएगा वन फोर्टी सेवन। तो अब एक बात बताओ, ध्यान से सुनना, अगर मैं यहाँ पर बात करूं इसकी, देखो जैसे पहला ऑप्शन दिया गया है, पहला ऑप्शन क्या दिया है, 147 बी बराबर 200 सी, यही दिया है। तो अगर मैं यहाँ पर बी बटा सी निकालूं, बी बटा सी निकालूं तो कितना आ जाएगा, 200 बटे 147 आ जाएगा या नहीं आ जाएगा? मतलब बी का आ जाएगा 200 और सी आ जाएगा 147। तो देखो बी आ रहा है 200 और सी आ रहा है 147, तो यही रिलेशन ठीक है, यही क्या है, यही रिलेशन ठीक है। क्लियर? ऐसा नहीं कि इस पे राइट का साइन लगाया तो इसीलिए ठीक है, नहीं भाई सॉल्व किया है पूरा। बी और सी की बात देख लो, अगर यहां पर मैं करूंगा बी बटा सी तो कितना आ जाएगा, 21 बटा 20, तो क्या बी 21 है? बी और सी का रिलेशन देख लो, बी तो 200 है और सी 147 है, तो ये तो गलत हो गया। तो ये सारे रिलेशन यहाँ पर गलत है, सिर्फ पहला रिलेशन बिल्कुल सही है। ठीक है दोस्तों, एक क्वेश्चन और है, बहुत बढ़िया क्वेश्चन है ये तो आ, आसान क्वेश्चन है। अच्छा ये मैं आपको कराऊंगा, लेकिन ये आपके लिए होमवर्क है, मुझे इसका कमेंट करके बताओ, मैं भी तो देखूं कि कितना आता है आपको। मुझे जितने भी स्टूडेंट रिकॉर्डेड देख रहे हैं कमेंट करके बताओ कि भैया क्या आंसर होगा। और अगर आपको इस लेवल के क्वेश्चन करने हैं और, और ऐसे प्यारे प्यारे सॉल्यूशन देखने हैं तो भी मुझे कमेंट करके बताओ, ठीक है, क्योंकि यार ये बहुत सही पेपर है और अगर एक बार इसका मतलब मान लीजिए क्लियर हो जाए तो फिर तो ज़िंदगी सेट हो जाती है। तो आज मैं इतना ही कराऊंगा, 24 क्वेश्चन थे लेकिन अभी 12 ही करा रहा हूं। मैं चाहता हूं कि आप ध्यान से और अच्छे से क्वेश्चन करें। तो आज की क्लास में इतना ही रखेंगे। Thank you so much. लेकिन थोड़ी और मेहनत आपको करनी पड़ेगी, ठीक है, तभी जाके हम इस लेवल को पकड़ पाएंगे। तो धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। तब तक के लिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। Thank you.